Shruwaat Jee Naturopathy में आज आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि आपको अंडे फ्रिज में नहीं रखने चाहिए। जी हाँ, अगर आप अंडों को फ्रिज में रखते हैं तो वो ज्यादा दिन तक चलते हैं ऐसा आप सोचते हैं, लेकिन उसके अंदर कितना नुकसान होता है अंडों को स्टोर करने का शायद आपको मालूम नहीं है, क्योंकि फ्रिज में अंडा रखना सुरक्षित नहीं है। उसकी तुलना में अगर आप अंडों को बाहर रखते हैं तो उनका स्वाद और उनकी फ्रेशनेस हमेशा ताजा बनी रहती है, ना कि जितना कि आप फ्रिज में रखते हैं। और इसमें क्या होता है कि इसके पोषण में कमी आ जाती है, इसके जो टॉक्सिक है वो खत्म हो जाते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि आप अगर अंडों को लंबे समय तक कम तापमान में रखते हैं तो उसका पोषण कम हो जाता है। तापमान पर रखिए, एक ऐसा तापमान जो टेम्परेचर, रूम का टेम्परेचर होता है, अगर आप उसमें रखते हैं तो आप ये मान के चले कि अंडे बाकायदा पोषण वाले रहते हैं और आपके शरीर के लिए बहुत फायदेमंद रहते हैं। होता क्या है कि हम कम तापमान में रखे अंडों में से कुछ खनिज और आवश्यक एंजाइम्स अपनी क्षमता खो बैठते हैं। तो अच्छा यही होगा कि आप घर पे जब भी अंडे लाएं उन्हें आप फ्रिज में ना रखें, बल्कि कोशिश करें कि आप जल्दी से जल्दी खाकर उन्हें खत्म कर दें, क्योंकि कुछ शोध में, कुछ चीजों में ऐसा भी पता लगाया गया है कि अगर आप रूम के टेम्परेचर की बजाय फ्रिज में अगर अंडा रखते हैं तो उसके छिलके के ऊपर कंडेंसेशन जो है वो एक ऐसा बैक्टीरिया को गति को बढ़ा देता है, जिससे होता क्या है कि बैक्टीरिया अंडे के भीतर प्रवेश कर जाता है और वो फिर आपका अंडा सेवन के लायक नहीं रहता है और आपके शरीर के लिए हानिकारक हो जाता है। इसलिए हम तो आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर आप अंडा खाते हैं, अगर आप मांसाहारी हैं और आपको अंडा अच्छा लगता है तो आप कोशिश करें कि आप अंडा जब भी लाएं उतना लाएं कि आप उसको खा लें। और अगर आपको वैसे भी उसको सेव करके बाहर रखना है तो आप कोशिश करें कि उस अंडे को आप फ्रिज में ना रखें, क्योंकि फ्रिज में रखा हुआ अंडा आपकी और आपकी सेहत के लिए, आपके शरीर के लिए अच्छा नहीं है। तो हमने आज आपको बताया कि अंडा क्यों हानिकारक है आपके शरीर के लिए, क्योंकि उसके अंदर कुछ इस तरह के बैक्टीरिया, इस तरह के अनावश्यक तत्व कम टेम्परेचर में छिलके के द्वारा अंडे के अंदर चले जाते हैं, जिससे अंडे के अंदर की ताकत खत्म हो जाती है और वह आपके शरीर के लिए नुकसानदायक हो जाता है। तो हमने आज आपको जानकारी दी, इसका मजा लीजिए, आनंद लीजिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हंसते रहिए और अपने अपने धर्म का पालन करते रहिएगा। जी हाँ, हमें सब्सक्राइब कीजिएगा, हम पर टिप्पणियां कर सकते हैं और शेयर और लाइक तो आपका बनता ही है। एक बार फिर से बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। Thank you very much.